जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं, दीपावली की अनंत शुभकामनाएं, दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। ईश्वर आपके घर में जगमग जगमग दीपावली की रोशनी की तरह खुशियों की रोशनी बरसे, ऐसी मंगल प्रार्थना है। माता लक्ष्मी से प्रार्थना आपके घर में स्थायी वास करे। इस दीपावली पर पूजन का शुभ मुहूर्त क्या है, वृषभ काल कब से है, निशिता काल कब से है, विशेष पूजन का समय क्या है और इस दीपावली पर हम ऐसा क्या करें कि माता लक्ष्मी झमाझम बरस के हमारे घर में आए। आज की वीडियो में समस्त जानकारी लेकर मैं आपके बीच में, चलिए झटपट वीडियो पर आरंभ कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले। सबसे पहले मैं बात कर रही हूँ दीपावली की। कार्तिक माह की अमावस्या में दीपावली होगी। दीपावली का पांच दिन तक चलने वाले महापर्व का महा जो त्योहार है वो दीपावली बीच का, जो कि बारह नवंबर। कंफ्यूजन क्या है कि ग्यारह है या बारह। बारह तारीख को जो अमावस्या तिथि है दोपहर दो बजकर उनतालीस मिनट से आ रही है, जो कि तेरह तारीख को तीन बजे तक रहेगी। तो दीपावली बारह तारीख में मनाना उचित होगा और बारह में ही मनाई जाएगी, ग्यारह में नहीं मनाई जाएगी, क्योंकि अगर ग्यारह नवंबर में दीपावली मनाते हैं, दीपावली पूजन रात्रि में होता है, तो वो पूजन नहीं हो पाएगा, क्योंकि बारह तारीख में जो अमावस्या तिथि है वो दोपहर में समाप्त हो जाएगी। तो क्लियर बात यहाँ पर यह है कि बारह नवंबर की दीपावली है। बारह नवंबर को दीपावली पर पूजन का शुभ मुहूर्त क्या है, जो संध्या पूजन होता है उसका मुहूर्त क्या है, तो पांच बजकर चालीस मिनट से लेकर सात बजकर छत्तीस मिनट तक उसका शुभ मुहूर्त बताया गया जब आप दीपावली पूजन करेंगे। उसके आगे वृषभ काल भी है जो कि आठ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। कहने का मतलब यह है कि आप पांच बजकर चालीस मिनट से लेकर आठ बजकर आठ मिनट तक माता महालक्ष्मी की पूजा गणपति संग सरस्वती संग कर सकते हैं। अब बताती हूँ निशिता काल। कहा जाता है मध्य रात्रि के निकट ग्यारह बजकर उनचास मिनट से जो शुरू होगा और साढ़े बारह बजे तक रहेगा। उस बीच में अगर आपने पहले पूजा कर भी ली है, रात्रि को बारह बजे तक जागने का है ना, कहा जाता है कि धार्मिक मान्यताओं की बात है कि माता लक्ष्मी भूलोक पर विचरण करती हैं और घर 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 घूमकर देखती हैं। जिस घर के द्वार खुले हुए मिलते हैं, जो घर जगमगाता हुआ मिलता है, दीपों से जगमगा रहा होता है, जिस घर के अंदर से सुगंध आ रही होती है, उस घर के अंदर माता लक्ष्मी प्रवेश कर जाती हैं और वहीं स्थायी रूप से ठहर भी जाती हैं। शुभ मुहूर्त में किए गए पूजन से माता लक्ष्मी का की स्थिरता आती है, इसलिए मुहूर्त देखा जाता है। आप कहते हैं ना दीपावली का मुहूर्त देखना बहुत जरूरी है। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य शुभ फल को प्रदान करता है। यूं तो आप किसी भी समय, हम प्रतिदिन माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं, फिर विशेष अमावस्या का, कार्तिक मास की अमावस्या का इंतजार क्यों करते हैं, दीपावली का इंतजार क्यों करते हैं? इसीलिए करते हैं। और उसी शुभ मुहूर्त में हम पूजा करते हैं तो हमारे घर में स्थायी वास होता है।
जो निशिता काल मैंने आपको बताया है ग्यारह उनतालीस से लेकर साढ़े बारह तक, उस बीच में आपने घर में कितनी भी पूजा की हो, कितनी भी, जो मैं आपको एक धन पोटली बनवाऊंगी, वो धन पोटली उस दौरान माता laxmi के श्री चरणों में रख दीजिएगा। माता laxmi के मंत्रों का जाप करिएगा, माता laxmi को मनाने का प्रयत्न कीजिएगा। जितना अधिक, जितनी भी पूजा कर सकते हैं उस दौरान कर लीजिएगा। और फिर उस धन पोटली को जब उठाकर आप अपने व्यवसायिक स्थल पर या धन क्षेत्र में रखेंगे, धन की कभी कमी नहीं होगी। और एक दीपक भी जलाएंगे, मैं बता दूंगी नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल मैंने आपको शुभ मुहूर्त जो बताया उनको नोट कर लीजिएगा, नहीं तो इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा कि किस समय पर आपको क्या करना है। दीपावली में माता के आगमन के लिए, दीपावली माता के हमारे घर में स्थायी वास के लिए, माता laxmi को प्रसन्न करने के लिए आपस में प्रेम होना बहुत जरूरी है, रिश्तों में मिठास होनी बहुत जरूरी है, एक दूसरे के प्रति बैर भाव दूर करना बहुत जरूरी है, महिलाओं का सम्मान करना बहुत जरूरी है। जहां महिला का सम्मान नहीं होता वहां माता laxmi कैसे ठहरेगी। सभी पुरुष वर्ग से हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि चाहे वो माँ हो, चाहे बहन हो, चाहे बेटी हो, चाहे पत्नी हो और चाहे कोई पर स्त्री हो, सबको सम्मान की दृष्टि से देखें। अगर आप चाहते हैं कि आपका जीवन खुशहाल हो जाए, आप चाहते हैं आपके घर में धन की बारिश हो जाए, आप चाहते हैं आपका व्यापार चले, आप चाहते हैं आपका नौकरी में प्रमोशन हो, आप ये चाहते हैं कि आपके घर में खुशहाली हो, तो महिलाओं का सम्मान करो, कन्याओं का सम्मान करो। इनका सम्मान करने से बिना किसी उपाय और बिना पूजा पाठ के भी आपके घर के अंदर माता laxmi का आगमन होगा, और वो भी स्थायी रूप से और वो भी प्रसन्नता से माता laxmi आपके घर के अंदर वास करेंगी। करके देख लीजिएगा। जो महिलाओं के साथ मारपीट करते हैं, गाली गलौज करते हैं या उनका सम्मान नहीं करते, उनको कुछ गिनते नहीं, उनको कुछ मानते नहीं, कैसे laxmi की कामना कर सकते हो कि laxmi आपके घर में रुकेंगी? अरे घर की laxmi तो वही है, आप उनका सम्मान करो, सिर्फ उनका सम्मान करो। कहीं गलती हो तो प्यार से समझाओ, लेकिन उनका सम्मान करो, बहुत कुछ मिलेगा। ये तो हो गई बात आपके परिवार की। अब ये बात बता दूं कि माता laxmi के आपने के घर को सजाया, खूब सारे बल्ब लगाए, खूब सारी रोशनी की, खूब सारे दीपक जलाए हैं, खूब सारे दीपक जलाए हैं। तो और कहाँ कहाँ दीपक जलाने ये भी बताऊंगी, लेकिन मैंने आज मेन बात आपको बताई कि दीपावली पूजन का शुभ मुहूर्त क्या है, जो निशिता काल का शुभ मुहूर्त है, मध्यरात्रि का जो मुहूर्त है, उसमें आपको क्या एक विशेष कार्य करना है और उसके साथ साथ आपको माता laxmi आपसे सदैव प्रसन्न रहे उसके लिए एक छोटा सा काम आपको क्या करना है, ये आप करिए। बाकी पूरी सीरीज आपके समक्ष आने वाली है, पूजन सामग्री से लेकर धन पोटली आपको बनवाऊंगी, हर चीज का आपको बताऊंगी। मेरे साथ चैनल पर जुड़े रहिएगा। आपका और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल है Gyan Sahara, जिसमें मैं आपको सभी पूजा पाठ विधि बताती हूँ, poojan vidhi बताती हूँ, ज्योतिषीय और धार्मिक मान्यताओं के आधारित पर आधारित उपाय बताती हूँ जो कारगर भी साबित होते हैं, जिनके परिणाम मिलते हैं, रिजल्ट आउट ऑफ हंड्रेड ऑफ हंड्रेड नहीं तो हंड्रेड आउट एट्टी तो जरूर मिलते हैं। तो आप इस चैनल से जुड़े रहिएगा और मेरे साथ बने रहिएगा, नजर रखिएगा दीपावली की पूरी सीरीज पर। दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज के लिए इतना ही।
इजाजत दीजिए। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय माँ laxmi, ओम गण गणपतये नमः कुछ भी लिखिए, लिखिए जरूर। ईश्वर आपकी मदद करे।